मुद्दा उठाए जाने के बाद वन विभाग ने झालाना के लाल खान क्षेत्र की बदरंग पहाड़ियों को हरा भरा बनाने का अभियान शुरू कर दिया है। ड्रोन के द्वारा पहाड़ियों पर सीड बॉल गिराए जा रहे हैं, जिससे मानसून के दौरान खड़ी और सपाट पहाड़ियों पर पेड़ पौधे उगाए जा सकें। इस मौके पर सीड बॉल प्लांटेशन का जायजा लिया एसोसिएट एडिटर निर्मल तिवारी ने।
झालाना की पहाड़ियों का वो हिस्सा जो आरआईसी से या डीओआईटी की तरफ से दिखता था, वो अभी तक एक बदनुमा दाग की तरह इसलिए दिखता था कि एकदम बिल्कुल खड़ी पहाड़ियां जिन पर किसी तरह का कोई हरियाली आपको इधर नजर नहीं आती थी। किसी समय जब खनन यहाँ पर चलता था तो उसकी वजह से पहाड़ियाँ पूरी तरह से खराब हो चुकी थी, पूरी तरह से प्लेन पहाड़ियाँ इधर दिखाई देती थी। लेकिन अब चूंकि इस मुद्दे को First India News ने भी प्रमुखता से उठाया था, तो आज आप देख सकते हैं ड्रोन के जरिए यहाँ सीड बॉल्स को गिराया जा रहा है। इसके अलावा भी जो स्टाफ यहाँ का है वो खुद भी चढ़कर यहाँ पर क्लाइंब कर कर वहाँ पौधे भी लगा रहा है। हमारे साथ यहाँ के रेंज ऑफिसर जगदीश शर्मा मौजूद हैं। जगदीश जी, किस तरह के कौन-कौन से पौधे हैं और सीड बॉल्स को किस तरह से आप इनको पूरे ड्रोन को ऑपरेट करा के सीड बॉल और कितनी सीड बॉल्स यहाँ पर गिरा रहे हैं?
जैसे कि हमारे उच्च अधिकारियों के निर्देशानुसार हमने 50 हेक्टेयर एरिया में ड्रोन के माध्यम से जो है ये लाल खान वनखंड है, इसमें हम ड्रोन के माध्यम से बीज स्पीड करा रहे हैं। इसमें जो हमारा कड़ाया है, सालर है, खिरनी है, लाल फलास है और सॉरी पीला फलास है, इस प्रकार के जो है हम बीजों का जो है यहाँ पे बीज स्पीड कराया जा रहा है ताकि ये जो आपके सामने जो पहाड़ियाँ नंगी दिख रही हैं ये दोबारा से ग्रीन दिख सके।
दोबारा से पहाड़ियाँ ग्रीन दिख सके। देखिए, मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा आपको कि किस तरह से ड्रोन को ऊपर भेजा गया है। और ये जो लाल खान वाला जो क्षेत्र है, लाल खान जो वनखंड है यहाँ का झालाना का, जो कि सड़क की तरफ से दिखता था और चूंकि पर्यटक यहाँ आते थे और खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तक आरआईसी में आए थे, उनके अलावा गृह मंत्री अमित शाह यहाँ आए थे, तो एकदम एक ऐसा लगता था कि सब कुछ मेंटेन्ड है। गुलाबी नगर की एक जो आभा थी, एक जो छवि थी, उस पर कहीं ना कहीं इससे प्रभावित हो रही थी। लेकिन अब जब ये पहाड़ियाँ पूरी तरह से ग्रीन हो जाएंगी, उसके बाद इनको देखना भी न केवल मतलब एक जो यहाँ का जो लुक है वो पूरी तरह से बदल जाएगा। किशन भी मेरे साथ है, किशन से बात करने की कोशिश है। किशन, किस तरह से आप लोग यहाँ पौधारोपण कर रहे हैं और कौन-कौन से पौधे लगा रहे हैं आप लोग?
यहाँ पे पौधे अपन खिरनी के पौधे लगा रहे हैं, बरना के पौधे लगा रहे हैं, कड़ाया के पौधे लगा रहे हैं और नीम के पौधे लगा रहे हैं, चुड़ैल के पौधे लगा रहे हैं, जो कि अधिकतर पहाड़ियों में ये पौधे पनपते हैं। तो ये पौधे लगा रहे हैं ताकि जो नगी पहाड़ियाँ हैं वो पूरी ग्रीन हो सके।
देखिए, एक खास बात ये होती है कि जो पहाड़ी इस तरह की होती है जिसमें पौधे जो लगाए जाते हैं पहाड़ियों पर, उनको चैस्मोफाइट बोलते हैं। चैस्मोफाइट का मतलब पहाड़ी में जो दरार होती है, उस दरार में जो मिट्टी होती है उसमें भी पौधा पनप सके, वो चैस्मोफाइट्स होते हैं। ये एक बार फिर मैं आपको ड्रोन दिखाने की कोशिश करूंगा, ड्रोन से किस तरह से ये जो सीड बॉल्स हैं उनको गिराते हैं, अगर उसको भी दिखाने की कोशिश करें। अब तक आप कितनी बार ऑपरेट कर चुके हैं और कितनी सीड बॉल्स गिरा चुके हैं, कुछ बताना चाहेंगे? एक बार ये एक बार सी, हाँ देखिए, मैं आपको पहले दिखा दें कि किस तरह से सीड बॉल्स को थ्रो किया जाता है।
और उसके साथ साथ जब ये सीड बॉल्स जाती हैं तो जैसे मानसून की बरसात होगी तो सीड बॉल यानी उस बॉल के अंदर एक बीज होता है, वो जब बॉल खुलेगी वो बीज वहां पनपेगा तो एक पौधे का रूप ले लेगा। और यहाँ पर जो ये पहाड़ियां इस समय आपको लाल पहाड़ियां दिख रही हैं, सूखी पहाड़ियां दिख रही हैं, ये पहाड़ियां आपको कुछ ही समय बाद एकदम हरी भरी नजर आएंगी। और हरी भरी अगर पहाड़ियां नजर आएंगी तो इससे दो फायदे होंगे। पर्यावरण को तो फायदा होगा ही उसके साथ साथ, क्योंकि पर्यावरण सुधार की दिशा में अच्छा काम होगा, लेकिन जब यहाँ पेड़ लग जाएंगे तो पहाड़ियों का स्वरूप बदल जाएगा। और साथ ही साथ जो आसपास का क्षेत्र है, निश्चित तौर पर जब इस तरह के वनखंड में जब हरियाली छाती है तो यहाँ कार्बन उत्सर्जन है उसको नियंत्रित किया जा सकता है, यहाँ का जो वाटर लेवल जो लगातार नीचे जाता है उसको नीचे जाने से रोका जा सकता है। और तमाम तरह की ऐसी प्रक्रियाएं होती हैं जब ग्रीनरी विकसित होती है। तो ग्रीन कवर राजस्थान को देने के जो मुख्यमंत्री की तरफ से प्रयास हैं, उन प्रयासों को देखते हुए इस तरह की अगर प्रक्रियाएं चलाई जानी तो निश्चित तौर पर कह सकते हैं। और आज तो वैसे भी वन महोत्सव की शुरुआत हुई है और तमाम जो पाँच सौ चौवालीस प्रदेश भर में नर्सरी हैं वन विभाग की, उसमें सात करोड़ पौधे इस बार वितरित करने का लक्ष्य रखा गया है, जिसमें टी ओ एफ I R योजना की बात करें, मुख्यमंत्री पौधरोपण अभियान की बात करें और तमाम तरह का जो एक ग्रीन कवर देने की कोशिश है, उसमें अच्छी बात यह है कि उसकी शुरुआत एक तरह से कह सकते हैं कि झालाना से हुई है। तो न केवल इस पहाड़ी का स्वरूप बदलेगा, पर्यावरण सुधार होगा, और पर्यावरण सुधार होगा तो निश्चित तौर से कह सकते हैं कि मुख्यमंत्री की जो मंशा है राजस्थान को ग्रीन कवर देने की, वो भी पूरी होगी। कैमरा पर्सन जितेश के साथ Nirmal Tiwari, first India news, Jaipur.